Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 25, तो ध्यान दीजिएगा। The rain which falls on a roof 18 meter long and 16.5 meter wide is allowed to be stored in a cylindrical tank 8 meter in diameter. If it rains 10 centimeter on a day, what is the rise of water level in the tank due to it? बोल रहा है कि द रेन विच फॉल्स, तो बारिश जो है हो रही है एक रूफ पर, ठीक है, जिसका डायमेंशन दे दिया है 18 मीटर लॉन्ग है। मीन्स ये जो डायमेंशन है मैं यहाँ पर डिनोट कर देता हूँ, ये है आपका 18 मीटर, तो मैं इसको इधर बना लेता हूँ 18 मीटर यहाँ से लेकर के और यहाँ तक, ठीक है। और कह रहा है कि 16.5 मीटर वाइड है, मीन्स ये वाली जो है वाइडनेस है यहाँ पर 16.5 मीटर, तो ये आपका है वाइडनेस इतना 16.5 मीटर। अब कह रहा है कि इस पे जो बारिश हो रही है, ठीक है, इज अलाउड, उसको जो है अलाउ किया जा रहा है स्टोर होने के लिए, store in a cylindrical tank 8 metre in diameter. तो एक सिलेंड्रिकल टैंक में जो है यहाँ से जब बारिश हो रही है इस पे, तो इस पाइप के थ्रू जा करके ये जो है सिलेंड्रिकल टैंक में स्टोर हो रहा है, ठीक है। यहाँ से हम बना लेते हैं, मान लीजिए कि ऐसे आकर के इसमें ये स्टोर हो रहा है, ठीक है। तो जब यहाँ पे स्टोर होगा तो एक्चुअली ये वाटर पहले यहाँ पर गिरेगा इस रूफ पर, और रूफ को, रूफ पर जब यहाँ पे गिरेगा इसका यहाँ से मतलब यहाँ पर पाइप के थ्रू जा करके और स्टोर होगा इस सिलेंडर में, ठीक है। अब बोल क्या रहा है यहाँ पर, देखिए क्या कर रहा है, if it rains 10 centimetre on a day, यदि एक दिन क्या हुआ कि 10 सेंटीमीटर की बारिश हुई, ठीक है, 10 सेंटीमीटर की बारिश होने का मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि जो ये रूफ टॉप है इसके ऊपर बारिश हुई तो पूरा जो दिन भर का जब बारिश हुआ तो इसके रूफ टॉप पर जो है टेन सेंटीमीटर ऊपर तक, ठीक है, टेन सेंटीमीटर ऊपर तक ये जो है पानी यहाँ पर एकत्रित हो गया, पानी जो है क्या हो गया, इकट्ठा हो गया या फिर एक्यूमुलेट हो गया, ठीक है। तो जब वाटर यहाँ पर एक्यूमुलेट हो गया पूरे दिन भर की बारिश से, तो ये एक तरह से बन जाएगा क्यूबाइडल शेप का स्ट्रक्चर, है कि नहीं, पानी वाला। जैसे मान लीजिए कि हम पानी की बरसात कर दें यहाँ पर थोड़ा सा, यहाँ पर सॉरी हम यहाँ पर ले लेते हैं, पानी की यहाँ पर बरसात हो गई, ठीक है। तो जब बरसात हुई तो ये पूरा भर गया, ठीक है, वाटर से, तो ये वाटर वाटर भर गया, तो ये पूरा समझिए कि एक बना लिया क्यूबाइडल शेप का, ठीक है। तो मतलब कि देखिए ये जब इसमें फिलअप होगा तो मान लीजिए कि इसकी जो हाइट है ये एच, एच हाइट तक वो फिल हो गया, मतलब मान लीजिए कि एच हाइट तक इतना, ये, ये जो हाइट है वो है टेन सेंटीमीटर। तो मान लीजिए कि टेन सेंटीमीटर की बारिश जब हुई तो पूरा ये जो छत का जो ये दिख रहा होगा चार दीवारी, चारों तरफ का जो ये वाल्स हैं उतना मतलब मान लीजिए कि टेन सेंटीमीटर है, और ये टेन सेंटीमीटर फिल हो गया पूरी तरह से। जब ये टेन सेंटीमीटर फिल हो जाएगा तो ये क्यूबाइडल शेप का आकार ले लेगा, है कि नहीं। जो साइज है या फिर जो शेप है वो क्यूबाइडल शेप का है इस छत का, जब वाटर भर जाएगा इसमें तो टेन सेंटीमीटर, तो पूरे दिन भर बारिश हुई तो टेन सेंटीमीटर बारिश हुई, मतलब क्या हुआ, टेन सेंटीमीटर की बारिश होने का मतलब ये हुआ कि जब बारिश हुई इस पे तो पानी जो वाटर जो है यहाँ पर एक्यूमुलेट होगा, तो इस छत पर टेन सेंटीमीटर का आ, परत लग गई, मतलब वाटर की, है कि नहीं। तो टेन सेंटीमीटर का जब हाइट लेकर के जब ये क्यूबाइड बन जाएगा वाटर का एक्यूमुलेशन का, तो हम कहेंगे कि इतना ही बारिश हुई है, मतलब जितना वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड ये होगा। और उसी को क्या किया जा रहा है, स्टोर किया जा रहा है इस cylinder में। तो जब इसी वाटर को जो दिन भर की बारिश हुई है, यदि हम इस पाइप के थ्रू ला करके यहाँ पर स्टोर करेंगे, ठीक है, यदि हम यहाँ पर ला करके जो है क्या करते हैं, स्टोर करते हैं, तो क्या होगा, मान लीजिए कि वो इतना हाइट तक रीच हो जा रहा है, ठीक है, मान लीजिए let suppose कि वो इस हाइट तक, एक मिनिमम हाइट ले लेते हैं, सॉरी यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से इस हाइट तक जो है मान लीजिए वो आकर के इतना जो है कवर कर लिया, मतलब कि ये पूरा इतना पानी जो है भर जा रहा है। मतलब दिन भर का जो बारिश हुआ है एक दिन में टेन सेंटीमीटर, उस पूरे वाटर को जो है इस यदि cylinder में हम लाएंगे तो हमने मान लिया कि ये एच हाइट तक ले ले रहा है, मतलब एच हाइट तक कवर कर ले रहा है, एच हाइट तक cylinder जो है फिल हो जा रहा है। ओके, हमने मान लिया कि पूरा जो इसमें वॉल्यूम होगा इतना आकर के हो जाएगा। अब पूछा क्या है, कह रहा है कि what is the rise of water level in the tank. तो टैंक में जो है वाटर का जो लेवल का राइज है वो कितना होगा। तो मान लीजिए कि हमने एच हाइट तक वो लेवल राइज हो गया, यही एच वही फाइंड करना है। तो इस टैंक के बारे में और कुछ दिया है क्या, तो यहाँ पर दिया है देखिए एट मीटर इन डायमीटर। तो ये टैंक का जो है डायमीटर है वो एट मीटर है, मतलब कि ये जो पूरा कंप्लीट इसका जो लेंथ है यहाँ से लेकर के यहाँ तक वो दे दिया है कितना, एट मीटर। इसका मतलब कि डायमीटर दिया है एट मीटर, इसका मतलब कि इसका रेडियस हो जाएगा फोर मीटर, ठीक है, ये हमें पता हो गया है। इसका मतलब कि cylinder का हमें रेडियस और हाइट मिल गया है, मतलब हाइट हमें नहीं पता एक्चुअली, लेकिन एच मान लिए हैं, और इसका रेडियस जो है फोर मीटर हो गया। और यहाँ क्यूब, यहाँ पर जो बारिश हुई है टेन सेंटीमीटर, तो टेन सेंटीमीटर की बारिश होने के कारण इसका लेंथ, ब्रेथ और हाइट पता चल गया है क्यूबाइडल शेप का जो वाटर एक्यूमुलेशन होगा। तो वाटर एक्यूमुलेशन जो क्यूबाइडल शेप का होगा उसका जो हाइट है वो टेन सेंटीमीटर है, ठीक है, क्योंकि टेन सेंटीमीटर की बारिश हो रही है तो टेन सेंटीमीटर जो है ऊपर ये उठ जाएगा बस, तो इसका मतलब क्यूबाइड बन जाएगा। खैर हम समझ चुके हैं। अब यहाँ पर हम कॉन्सेप्ट लगाते हैं। यहाँ पर इसको सॉल्व करने का कॉन्सेप्ट यही है कि जितना भी एक्यूमुलेशन यहाँ पर होगा छत पर, रूफ पर, तो उसका जितना भी वॉल्यूम होगा वह उतना ही होगा जितना यहाँ पर इस cylinder में एक्यूमुलेट हुआ है। तो cylinder में जितना जितना ये cylinder का जो वॉल्यूम जितना यहाँ पर रेज हुआ है वाटर के कारण, उसका जो वॉल्यूम होगा cylinder में उतना ही होगा जितना कि रूफ टॉप पर ये जो वाटर गिरने के कारण जो क्यूबाइडल शेप का आकार बना हुआ है, ठीक है, क्यूबाइडल शेप जब लिया हुआ है तो इस क्यूबाइड का जो क्यूबाइड बन चुका है छत पर, जिसका लेंथ है सिक्स ये एटीन मीटर और सिक्सटीन पॉइंट फाइव मीटर ब्रेथ है और हाइट हो जाएगा टेन सेंटीमीटर, इस क्यूबाइड का जो वॉल्यूम होगा वो उतना ही होगा जितना यहाँ पर वाटर का एक्यूमुलेशन हुआ है इस cylinder में।
आप समझ पा रहे होंगे बिल्कुल, क्योंकि जितनी बारिश होगी ना, जितनी बारिश होगी उतना ही तो इसमें आएगा, दोनों का वॉल्यूम जो है सेम रहेगा। हम दोनों को क्या कर सकते हैं, दोनों के वॉल्यूम को निकाल करके इक्वेट कर सकते हैं और वहाँ से जो है इक्वेट करने पर एच निकलेगा। तो चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं जो हम कह रहा हूँ मैं। यहाँ पर लिख देंगे कि volume, volume of water, volume of water accumulated on roof, on roof due to raining, due to raining is equal to, वो उतना ही होगा, is equal to volume of water, volume of water raised, raised in the cylinder, raised in the cylinder. Okay, तो cylinder में जितना वॉल्यूम रेज होगा उतना ही ये रूफटॉप पर बारिश हुई है। तो हम यहाँ दोनों को इक्वल करेंगे, मतलब कि इसी बात को हम थोड़ा दूसरे लैंग्वेज में लिख सकते हैं कि वॉल्यूम ऑफ द cylinder, ठीक है, हम तो सब उल्टा करके लिख रहे हैं, इसको पहले लिख दीजिए, मतलब कि volume of the water in cylinder is equal to volume of cuboid of height, of height 10 centimetre. तो यहाँ पर जो छत पर जो क्यूबाइड शेप का जो वॉल्यूम बनेगा वाटर का, जिसकी हाइट होगी 10 सेंटीमीटर, उसका जो वॉल्यूम होगा वो उतना ही होगा जितना cylinder में वाटर एक्यूमुलेट हुआ है। तो हम दोनों का फॉर्मूला लगा देते हैं। तो यहाँ पर volume of water in cylinder कितना हो जाएगा, pi r square h, pi r square h is equal to volume of cuboid of height 10 centimetre. तो यहाँ पर जो क्यूबाइड है और 10 सेंटीमीटर हाइट का जो वॉल्यूम होगा वो होगा length breadth into height, length into breadth into height. तो यहाँ पर जो ये हाइट है और ये वाली जो हाइट है वो डिफरेंट है, ठीक है। ये वाली हाइट जो है वो cylinder की हाइट है और ये वाली जो हाइट है वो क्यूबाइड की हाइट है, मतलब कि जो जितना मतलब सेंटीमीटर बारिश हो रही है वो है एच। तो यहाँ पर अलग अलग वैल्यू जो हम रख देंगे। एक्चुअली हम कुछ और मानते तो सही रहता है, यहाँ पर एक्स मान लें क्या हम लोग, तो सच में यहाँ पर पहले ही मानना चाहिए था, लेकिन हम यहाँ बाद में मान ले रहे हैं, चलिए कोई बात नहीं है। यहाँ पर हम मान लेते हैं कि ये एक्स हाइट हुआ है एक्स सेंटीमीटर, तो यहाँ पर भी हाइट क्या हो जाएगा cylinder में, यहाँ पर इसको भी हम इरेज कर देते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं एक्स, X, ठीक है। तो pi r square x is equal to L into B into H. तो एक्स क्या है, x is the height of the water level rise in cylinder, right. तो अब पाई की वैल्यू देते हैं यहाँ पर, हो जाएगा twenty two by seven multiplied by r square. यहाँ पर बताइए आर की वैल्यू क्या होगी, तो हमारा डायमीटर दिया हुआ है यहाँ पर 8 मीटर, डायमीटर ऑफ cylinder, और यहाँ से रेडियस हो जाएगा कितना, एट अपॉइंट टू कर देंगे मीटर, मीन्स हो जाएगा 4 मीटर, राइट। तो हम यहाँ पर लिख लेंगे 4 का स्क्वायर इंटू एक्स। हमें एक्स की वैल्यू निकालना है, एक्स क्या है, हाइट, हमें नहीं पता ये हाइट ऑफ द cylinder कितना मतलब वाटर रेज हुआ है, तो उसका कितना अमाउंट है वो नहीं पता। हमको इसको पहले मान लेना चाहिए था, ये जो एक्स है ना आपको पहले मान लेना चाहिए, मैं नहीं माना हूँ क्योंकि समझाने में थोड़ा सा मैं व्यस्त हो गया, तो खैर कोई बात नहीं है, आप <laughs> मुझे पार्डन कर सकते हैं। यहाँ पर बस शुरू में मान लीजिएगा, let, let the, let the rise, rise of, जो यहाँ पर लिखा है वही मानना है आपको, let the rise of water level, rise of water level, level in the tank, in the tank be x, uh, metre, हम मीटर माने हैं यहाँ पर एक्स मीटर, ठीक है। तो सब कुछ मीटर में ही यूज हो रहा है यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर सब ये जो 4 मीटर ये भी यूज हुआ है रेडियस यहाँ पर निकालने, इसका वॉल्यूम निकालते समय, और यहाँ पर लेंथ ब्रेथ और हाइट जो है मीटर में यूज होगा। तो लेंथ यहाँ पर देखिए दिया है 18, यहाँ पर एटीन, अ, 18 ये वाला मीटर, यहाँ हो जाएगा 18 मल्टीप्लाइड बाई ब्रेथ कितना है 16.5, तो ये हो जाएगा 16.5 मल्टीप्लाइड बाई हाइट कितना है 10 सेंटीमीटर, तो 10 सेंटीमीटर को बदल दीजिए मीटर में, मीन्स टेन अपान हंड्रेड कर देंगे तो ये मीटर में आ जाएगा, राइट। अब यहाँ पर हमें सॉल्व करना है, तो देखिए यहाँ पर जीरो जीरो कैंसिल हो गया। अब ये 10 से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल एक प्लस इधर आ जाएगा, मीन्स, uh, इसको बाद में सॉल्व करेंगे, यहाँ पर सॉल्व करते हैं पहले। तो ये हो जाएगा आपका twenty two upon seven multiplied by ये फोर फोर सिक्सटीन हो गया, uh, into x is equal to, यहाँ पर करेंगे तो मिलेगा आपको 18 मल्टीप्लाइड बाई, देखिए डेसिमल ये 10 है ना, 10 से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा, मीन्स हो जाएगा ये 1.65, ठीक है। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तो एक्स बराबर हो जाएगा, ये इधर मल्टीप्लाई कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो 18 इंटू वन पॉइंट सिक्स फाइव, ये 7 से मल्टीप्लाई होगा पहले और डिवाइड हो जाएगा इस पूरे से 22 और 16 से। अब ये ऊपर नीचे हम कैंसिल आउट करेंगे तो 2 से कटाते हैं, टू एट जा सिक्सटीन हो जाएगा, ये टू नाइन जा एटीन हो जाएगा। फिर यहाँ पर कटाते हैं इलेवन टू जा ट्वेंटी टू और इलेवन से कट जाएगा ये भी, तो जीरो पॉइंट इलेवन वन जा इलेवन, कितना बचा फाइव बचा, फिफ्टी फाइव हो गया, इलेवन फाइव जा fifty five, zero point one five हो गया। अब जो है 9 से और 7 में मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री होता है, तो 63 आ जाएगा, और ये 1.5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 0.15 से, तो न्यूमरेटर में आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। सॉल्व करते हैं यहाँ पर, तो फिफ्टीन थ्री जा, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव का five, four carry over, fifteen six जा ninety, ninety and four, ninety four, ओके, दो डेसिमल प्लेस लगाएँगे तो नाइन पॉइंट फोर फाइव आ जाएगा, मीन्स आ जाएगा नाइन पॉइंट फोर फाइव अपान ये एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा, ठीक है, ये सिक्स, ये यहाँ पर टू बचा है और एट बचा है, तो इतना क्या आ जाएगा मीटर। तो हमारा एक्स की वैल्यू इतना मीटर आ गई, लेकिन हमें मीटर में नहीं, इसको सेंटीमीटर में निकाल लेते हैं। तो क्या करना पड़ेगा, इसको हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा मीटर को सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए। तो इतना अपान सिक्सटीन मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पर कर देंगे हंड्रेड। तो यहाँ पर हमें फोर से कटेंगे, फोर फोर या सिक्सटीन हो जाएगा, यहाँ फोर से कटेगा ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर, तो यहाँ क्या मिलेगा, ट्वेंटी फाइव फाइव जो कितना होता है, ट्वेंटी फाइव फाइव जो वन ट्वेंटी फाइव होता है, तो वन ट्वेंटी फाइव का फाइव कैरी ओवर, मतलब मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ एक बारी, एक्चुअली मल्टीप्लाई कर देता हूँ यहाँ पर लिख करके नाइन पॉइंट फोर फाइव में मल्टीप्लाई करना है किससे, ट्वेंटी फाइव से। देखिए ट्वेंटी फाइव फाइव जो कितना होगा, वन ट्वेंटी फाइव का फाइव हो जाएगा, कैरी ओवर होगा ट्वेल्व, तो ट्वेंटी फाइव फोर जो हंड्रेड होता है, हंड्रेड एंड ट्वेल्व कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेल्व का टू बचेगा, फिर से इलेवन बचेगा कैरी ओवर, फिर ट्वेंटी फाइव नाइन जा, ट्वेंटी फाइव नाइन जो होता है two hundred twenty five, two hundred में ग्यारह ग्यारह ऐड कर देंगे यहाँ पर, तो मिलेगा आपको two hundred thirty six, two hundred thirty six. और दो डेसिमल प्लेस लगाएँगे यहाँ पर, देखिए यहाँ पर दो, ये जो डेसिमल लगा है वो दो डेसिमल प्लेस लगा है, तो यहाँ पर हो जाएगा इतना, मीन्स ये आ जाएगा two three six point two five, ठीक है, इतना सेंट, इतना सेंटीमीटर अपन फोर, इतना मतलब सेंटीमीटर आ जाएगा। अब इसको हम फोर से डिवाइड करेंगे, देखेंगे कितना आ रहा है। तो फोर से यदि डिवाइड करते हैं तो देखिए फोर वन जा फोर, ये कटेगा पूरा, तो फोर से करेंगे तो फोर फाइव या ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है, थ्री बचा थर्टी सिक्स हो जाएगा, और फोर नाइन जा थर्टी सिक्स हो जाएगा, पूरा कट गया ये। और डेसिमल लगा देंगे क्योंकि डेसिमल इसके आगे है, और टू में नहीं जा पाएगा तो जीरो बढ़ा देंगे, अब जो है ट्वेंटी फाइव में चला जाएगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, सॉरी फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर होगा, एक बचेगा दस हो जाएगा, तो फोर टू जा एट हो जाएगा, फिर दो बचेगा ट्वेंटी हो जाएगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी, मतलब इतना आ जाएगा, ठीक है, इतना सेंटीमीटर। तो ये हमारा, इसको हम ये अलग कर देते हैं, तो यहाँ पर इतना सेंटीमीटर आ गया। अभी फाइनली हमें क्या करना है ना कि दो प्लस डेसिमल तक हमें हमेशा जो है आंसर निकालना चाहिए आपको। तो यहाँ पर डेसिमल के दो प्लस तक लेना है, मतलब कि जीरो सिक्स को लेना है। तो हमेशा जब दो डेसिमल प्लस तक लेंगे तो देखना पड़ेगा कि तीसरा वाला जो डेसिमल है, मतलब टू, ये जो, ये जो प्लेस का, इस प्लेस का जो नंबर होगा, यदि वो फाइव से ज़्यादा होगा तो उसके पहले वाले को बढ़ा देंगे एक पॉइंट, या फिर यदि फाइव से छोटा है तो एक पॉइंट नहीं बढ़ाएँगे। मतलब यहाँ पर दो तो, दो तो फाइव से छोटा है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा fifty nine point zero six. और इसको हम इरेज कर देंगे क्योंकि हम इसके राउंड, राउंडिंग ऑफ कर लिए हैं दो डेसिमल प्लेस तक, तो fifty nine point zero six centimetre हो जाएगा हमारा आंसर। तो this is the height of the water level rise, okay, in the cylinder. Thank you so much for watching. Bye.